नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपना Q1 result की सीरीज चल रही है, तो उसके अंदर 6 यानी सैटरडे के दिन B L S international quarter one का रिजल्ट आया था। अब रिजल्ट कैसा था और कैसे आगे का trading सेशन रहने वाले, इन सब के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए रिजल्ट जो इसका आया था वो सैटरडे को आया था, संडे मार्केट बंद था, आज मंडे मार्केट ओपन हुआ है, तो इसमें अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल गई है। अब गिरावट की वजह भी आपको थोड़ी देर में एक्सप्लेन कर दूंगा और गिरा क्यों वो भी आपको थोड़ी देर में एक्सप्लेन कर दूंगा, तो प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए B L S international limited के बारे में ज़्यादा आपको एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं। कंपनी वीजा प्रोसेसिंग के अंदर, बायोमेट्रिक के अंदर है, सिक्योरिटी के, इंटेलिजेंस के, टेक्नोलॉजी इनोवेशन के अंदर है। Basically company IT sector solution provide करती है और बेसिकली इनका जो काम है सिक्योरिटी रिलेटेड, यानी कि जितना भी वीजा प्रोसेसिंग है बायोमेट्रिक्स के अंदर है, इन सब चीज़ों और बायोमेट्रिक आइडेंटिटी मैनेजमेंट सर्विस के अंदर कंपनी काम करती है। वेरिफिकेशन एंड वेरिफिकेशन सर्विस के अंदर भी कंपनी काम करती है। काफ़ी अच्छा चर्चित रही है और कोविड के अनलॉक होने के बाद वीज़ा प्रोसेसिंग जिस तरह से डिमांड बढ़ी है तो सबको अनुमान था कि इसका रिजल्ट अच्छा आएगा, तो अनुमान के अकॉर्डिंग रिजल्ट नहीं आया, बट फिर भी शेयर अभी भी अप ट्रेंडिंग की तरफ है और तेजी की तरफ दमखम दिखाएगा थोड़े दिनों बाद। बट अब समझते हैं इसको, ओवरव्यू करते हैं इसको Q1 का रिजल्ट का, फिर आगे trading सेशन के बारे में बात करते हैं। देखिए इनका जो अपडेट 6 अगस्त 2022, तो इनके अपडेशन देखने को मिली है। इन न्यूज़ आर्टिकल में इन्होंने अपडेट दे दी थी। अब देखिए हम समझते हैं इसका Q1 का रिजल्ट कैसा था। B L S international service limited N S E B S E दोनों पर रजिस्टर्ड है कंपनी। तो आज की डेट में इसका मार्केट कैप है चार हज़ार आठ सौ उनतीस करोड़ रुपए का। stock पे चला इसका उनतालीस पॉइंट एट का, stock आर ओ सी इसका चल रहा बाईस पॉइंट टू परसेंट का, बुक वैल्यू इसके सत्ताईस रुपये आठ पैसे के, रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका इक्कीस पॉइंट छः परसेंट का है। डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया जीरो पॉइंट इक्कीस परसेंट का, फेस वैल्यू इसका एक रुपये का है। अब देखिए कंपनी के अंदर पॉजिटिव साइन के कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा फ्री है, कंपनी क्वार्टर क्वार्टर एक्सपेक्टेड कर रही है कंपनी क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे देने के। अब हम बात करें सर Q1 result की, तो देखिए जून 2022, तो इस क्वार्टर में टोटल सेल हुई है दो सौ तिहत्तर करोड़ रुपए की, ऑपरेशन प्रॉफिट निकलेगा बत्तीस करोड़ रुपए का, नेट प्रॉफिट निकलेगा तीस करोड़ रुपए का, अर्निंग पर शेयर निकल गया वन पॉइंट फोर्टी नाइन का। अब लास्ट क्वार्टर से कंपेरिजन करते हैं मार्च 2022, तो लास्ट क्वार्टर सेल थी दो सौ चौवन करोड़, वो घट के हुई है दो सौ तिहत्तर करोड़ हो गई, बढ़ के सॉरी बढ़ के हो गई दो सौ तिहत्तर करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट पैंतीस करोड़ से घट के सीधा बत्तीस करोड़ हुआ है। अर्निंग पर शेयर भी आप देखेंगे पैंतीस करोड़ से घट के सीधा नेट प्रॉफिट सॉरी पैंतीस करोड़ से घट के सीधा तीस करोड़ हुआ है। अर्निंग पर शेयर भी वन पॉइंट सेवेंटी थ्री से घट के सीधा वन पॉइंट फोर्टी नाइन हुआ है। तो इसमें एक चीज़ समझने वाली, जो सेल में इजाफा देखने को मिला हमारे को, but operation profit, net profit, earning per share इन पर डाउनफॉल देखने को मिला हमें क्वार्टर क्वार्टर बाई। अब लास्ट ईयर से कंपेयर करते हैं जून 2021, तो लास्ट ईयर सेल थी 179 करोड़ से बढ़ के 273 हुई है, यानी कि आपको 90% का डिफरेंशियल देखने को मिला सेल के अंदर, ईयर ईयर वाइज बढ़त देखने को मिली है। ऑपरेशन प्रॉफिट उन्नीस करोड़ से बढ़ के सीधा बत्तीस करोड़ हुआ है, नेट प्रॉफिट से बीस करोड़ से बढ़ के सीधा तीस करोड़ हुआ है।
अब देखिए बीस बीस परसेंट का इजाफा देखने को मिला ऑपरेशन प्रॉफिट नेट प्रॉफिट में। अर्निंग पर शेयर भी देखिए जीरो पॉइंट नाइनटी नाइन से बढ़ के वन पॉइंट फोर्टी नाइन हुआ है, तो ये बड़ा देखने को मिली है हमारे को। ये रिवाज तो रिजल्ट अच्छा है और क्वार्टर क्वार्टर वाइज रिजल्ट थोड़ा बहुत डाउनफॉल देखने को मिला हमें operation profit net profit earning per share के अंदर। बट वहीं समहाउ आप देखेंगे ये ईयर वाइज तो काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट दिखाया है शेयर ने, आ, कंपनी ने, जिनकी सेल है उसमें भी अच्छा खासा इंप्रूवमेंट है और ऑपरेशन प्रॉफिट में फोर्टी परसेंट का, नेट प्रॉफिट में दस परसेंट का और अर्निंग पर शेयर में भी आपको तीस परसेंट का इजाफा देखने को मिला। अच्छी खासी बड़ा देखने को मिली, यानी ये रिजल्ट मिले जुले रिजल्ट खराब नहीं है, क्योंकि अनुमान के अकॉर्डिंग नहीं है, क्योंकि अनुमान था कि ये टू एटी या थ्री हंड्रेड तक, थ्री हंड्रेड करोड़ का करेगा, रेवेन्यू जनरेट करेगा, सेल करेगा, बट उतने अकॉर्डिंग नहीं हो पाया है, जिस वजह से इसमें गिरावट देखने को मिली है, यानी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। और काफ़ी टाइम से शेयर अपने अप ट्रेंड में भी था। अब जून दो हज़ार बाईस के शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं तो लास्ट मार्च दो हज़ार बाईस में प्रमोटर की होल्डिंग थी सेवेंटी फोर फिफ्टी नाइन, वो सेम इस क्वार्टर में। आप देखेंगे एफ I S की होल्डिंग वन पॉइंट थर्टी सिक्स से बढ़ के फोर पॉइंट थर्टी टू हो गई है और डी I S की होल्डिंग जीरो ही है और अदर की होल्डिंग जीरो पॉइंट थ्री है। यानी कि आप देखेंगे एफ I S ने अच्छी खासी होल्डिंग बढ़ाई है इस क्वार्टर में, तीन परसेंट की होल्डिंग बढ़ाई है एफ I S ने, काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। और रिजल्ट तो अच्छा है, रिजल्ट खराब नहीं कहेंगे, रिजल्ट मिला जुला रिजल्ट अच्छा अनुमान के अकॉर्डिंग कम आया, बट प्रॉफिट बुकिंग होना लाजमी था इसके अंदर आज के दिन। तो देखेंगे रिजल्ट आने के बाद इसके अंदर कैसा था आज का trading वो समझते हैं। तो बाजार ओपन होने के बाद थोड़ा सा अप ट्रेंड गया, फिर उसके बाद इसमें प्रॉफिट बुकिंग हुई अच्छी खासी, यानी फोर पॉइंट फोर्टी थ्री परसेंट गिरावट लगा के बंद हुआ आज के दिन पे। ओपन हो तो दो सौ छत्तीस रुपये पचास पैसे पे, हाई मारा दो सौ पैंतालीस का, लो मारा दो सौ उनतीस रुपये पचास पैसे का, फिफ्टी टू हाई इसका दो सौ सत्तावन रुपये नब्बे पैसे का, फिफ्टी टू लो इसका छियासठ रुपये का। पाँच दिन के अंदर तीन पॉइंट पचहत्तर परसेंट की गिरावट दिखा चुका है, वन मंथ के अंदर ग्यारह पॉइंट चौरासी परसेंट की तेजी दिखा चुका है, सिक्स मंथ के अंदर छियानवे परसेंट की तेजी दिखा चुका है, यानी काफ़ी टाइम से शेयर अपने अप ट्रेंड की तरफ है और 96 परसेंट का रिटर्न दे चुका है लास्ट छः महीने के अंदर। और इसमें हमने कॉल भी दिया था ढाई सौ तक के, वो भी हमारे टारगेट हिट हुए थे। ईयर टू डेट के अंदर 148 के रिटर्न दे चुका है, यानी कि आपने एक साल पहले भी अगर शेयर में होल्ड किया होगा तो आज के दिन पर आपको एक सौ अड़तालीस रिटर्न दे चुका है शेयर, यानी अच्छी खासे रिटर्न दे चुका है शेयर आपको अभी तक। अब देखिए रिजल्ट तो इसका मिला जो रिजल्ट खराब नहीं है, अनुमान के अकॉर्डिंग थोड़ा सा खराब आया, बट इसके अंदर कहाँ देख रहे हैं आप कि कहाँ ये सस्टेन करेगा, इतनी गिरावट हो गई तो आज इसमें प्रॉफिट बुकिंग होना लाजमी था, क्योंकि काफ़ी टाइम से शेयर एक अपने अप ट्रेंड की तरफ था। जब ये शेयर ने यहाँ से ब्रेकआउट देखने को मिला one nine one ninety six के आसपास, वहाँ से इन्हें पीछे मुड़ के नहीं देखा और ये ढाई सौ तक दो सौ साठ तक के लेवल भी इसने दिखाया शॉर्ट टर्म के अंदर। अब आपको इसके अंदर करना क्या है, अगर आपके पास है तो होल्ड रखिए, बेचे, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करेगा बेचने की, क्योंकि इसमें एक सपोर्ट देखने को मिल रहा है हमारे को, वो सपोर्ट हमारे को दो सौ पच्चीस के आसपास है, वहाँ से गिरावट नहीं होगी इसमें, यहाँ से रिबाउंड होगा शेयर। अगर थोड़ी बहुत प्रॉफिट, प्रॉफिट बुकिंग होती है डे आफ्टर टुमारो के अंदर, तो इसमें जल्दी आपको ये शॉर्ट टर्म के अंदर वापस से रिबाउंड होता नजर आएगा और दो सौ पच्चीस के स्टॉप लॉस आप इसमें फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। कंपनी अच्छी है, फंडामेंटल अच्छा, business मॉडल अच्छा, सब कुछ अच्छा है और रिजल्ट का इंपैक्ट जो आज देखने को मिला है, गिरावट हुई, गिरावट का फिर से रिकवर हुआ और ग्रेस्टोन डोजी बना के आज के दिन ये बंद हुआ। तो यहाँ से तेजी दमखम फिर से देखने को मिलेंगे आपको। दो सौ पच्चीस के स्टॉप लॉस बाय करिए, शॉर्ट टर्म में आपको दो सौ पचास तक के लेवल इसमें देखने को मिलेंगे। I hope ये वीडियो आपको यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.